तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 12th class के उर्दू का चैप्टर नंबर 16 कंप्लीट करने वाले हैं। नाम है mutashayer, जो कि एक नज़्म है और नज़्म में भी एक Zarifana nazm है। Zarifana nazm कहते हैं जिसमें हंसी मजाक हो, कमेंट हो, ठीक है, किसी की अच्छाई या फिर बुराई पर कमेंट किया गया हो, और ये हंसी मजाक में होता है ताकि जिस चीज़ के ऊपर कमेंट किया जा रहा है, जिस भी व्यक्ति के ऊपर कमेंट किया जा रहा है, उसको बुरा ना लगे। हंसी मजाक में कमेंट किया जाता है, हंसी मजाक होता है, उस तरह के नज़्म को कहते हैं Zarifana nazm। तो mutashayer नाम का ये जो चैप्टर है ये एक Zarifana nazm है और इसमें किसके ऊपर कमेंट किया गया है तो mutashayer. Mutashayer समझते हैं ना आप लोग, नकली शायर को ही कहते हैं mutashayer, जो रियल का शायर नहीं होता है। मतलब जो असली शायर है ना, उनकी शायरी को चुरा कर वो पढ़ता है। जो नकली शायर होता है ना, वो खुद से शेर व शायरी नहीं लिखता है, बल्कि असली शायर के शेर व शायरी को चुरा कर पढ़ता है जुल-, जलसा जुलूस में। तो उस, उस इंसान को, उस नकली शायर को कहते हैं हम लोग mutashayer, ठीक है ना। तो mutashayer की इसमें आप बोल सकते हैं बुराई भी की गई है, लेकिन बुराई के साथ साथ mutashayer की क्वालिटी भी बताई गई है कि मक्खन लगाने की क्वालिटी, लोगों को बेवकूफ़ बनाने की क्वालिटी इन-, इनके अंदर होता है, जिसके वजह से ये फेमस होते हैं, मशहूर हो जाते हैं, ठीक है। जिस तरह असली शायर जितना मेहनत करते हैं, लफ्ज़ों को सजा कर अपने ख्यालात को शायरी में ढालते हैं, जितना मेहनत करते हैं और तब जाकर श-, मतलब शेर व शायरी पढ़ते हैं जलसा जुलूस में, उतना mutashayer को नहीं करना पड़ता है। बस mutashayer को क्या करना है, शायरी को चुरा लेना है, तज़मीन वगैरह को चुरा, चुरा कर और बस जलसा जुलूस में पढ़ देना है। तो इसीलिए इनको ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता है और लोगों को मतलब बेवकूफ़ बनाकर, लोगों की जी हजूरी करके ये मशहूर हो जाते हैं, ठीक है। तो उसी के बारे में हर एक चीज़ चलिए हम लोग समझते हैं और खुश हो जाइए, क्योंकि जो राइटर है ना मुसन्निफ़, उनके बारे में नहीं पढ़ना है। इस नज़्म के जो नज़्म निगार है, लेखक आप बोल सकते हैं मुसन्निफ़, वो है Zafar kamali। और Zafar kamali के बारे में आप लोगों को कुछ पढ़ना ही नहीं है। इनकी मौत कहाँ हुई, इनकी पैदाइश कहाँ हुई, इन्होंने कितने किताब लिखे, किताब के क्या-क्या नाम है, ये सब आप लोगों को नहीं पढ़ना है, क्योंकि आप लोगों के बुक में दिया भी नहीं गया है और एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछता भी नहीं है। बस इतना आप लोगों को याद रखना है कि mutashayer नाम की इस नज़्म के जो नज़्म निगार हैं, जो शायर हैं, जो मुसन्निफ़ हैं, वो है Zafar kamali, ठीक है। चलिए अब डायरेक्ट मैं इस नज़्म को पढ़कर और इसका तशरीह कर देती हूँ। मतलब ये है कि प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका अर्थ बता देती हूँ। देखिए स्टार्टिंग में Zafar kamali बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ में इस नज़्म को लिखे हैं। आप लोगों को भी पढ़कर बहुत ज़्यादा हंसी भी आएगी और, आ, कभी-कभी Zafar kamali पर फ़ख्र भी होगा कि इतने खूबसूरत अंदाज़ में किस तरह अपने जज्बातों को शायरी में ढाल देते हैं। चलिए देखते हैं। अगर शेर कहता नहीं मैं तो क्या है, मेरे नाम नामी का शोहरा बड़ा है, इनायत है लोगों की जूद व अता है, या उर्दू का सदका है फ़ज़ल खुदा है। नहीं तिल नहीं तेल गरचा चिराग सुखन में बुलावा है, फिर भी हर एक अंजुमन में। बोला जा रहा है इस नज़्म को ऐसा लिखा गया है ना कि लग रहा है कि mutashayer खुद अपने बारे में बता रहा है, खुद अपनी बुराई कर रहा है, अपनी क्वालिटी बता रहा है, ठीक है। तो समझिए कि mutashayer खुद बोल रहा है। mutashayer बोल रहा है कि अगर मैं शेर नहीं कहता, नहीं लिखता तो क्या हो गया, मेरे नाम नामी का शोहरा बड़ा है, यानी कि मेरा मेरा जो नाम है शोहरत, मतलब मेरा नाम है, शोहरत है, मेरी चर्चा चारों तरफ होती है, इनायत है लोगों की जूद होता है, यानी कि लोगों की मुझ पर इनायत है, ठीक है। ये उर्दू का सदका है, फ़ज़ल खुदा है। उर्दू के उर्दू का नाम लेकर जो है, उर्दू के नाम से मुझे ये सब कुछ मिल रहा है, ये उर्दू का सदका है, उर्दू के नाम से ही मुझे ये सब कुछ मिल रहा है, ये फ़ज़ल खुदा है और उर्दू का सदका है। नहीं है तेल चिराग सुखन में, यानी कि भले ही चिराग सुखन में तेल नहीं है लेकिन फिर भी बुलावा है, फिर भी एक हर एक अंजुमन में। बोला जा रहा है कि भले ही मैं शायर नहीं हूँ, मैं शेर नहीं लिखता हूँ, शेर व शायरी नहीं लिखता हूँ, लेकिन फिर भी हर सजी हुई महफिल में, हर जलसा जुलूस में मेरा बुलावा आता है, मुझको बुलाया जाता है। सुनाने गज़ल शहर दर शहर जाऊँ, करूँ बन के बिल्ली म्याऊँ म्याऊँ, जहाँ जाऊँ लोगों को मक्खन लगाऊँ, किसी को खिलाऊँ किसी को पिलाऊँ। रवा चापलूसी का मुझसे है दरिया, उसी बल पर जाता हूँ धनबाद झरिया। बोला जा रहा है सुनाने गज़ल शहर दर शहर, मतलब एक शहर से दूसरे शहर जाता हूँ मैं गज़ल को सुनाने, करूँ बन के बिल्ली म्याऊं म्याऊं, मतलब कि मुझे तो शेर पढ़ने आता नहीं है उस अंदाज़ में, लेकिन फिर भी मैं बिल्ली बनकर म्याऊं म्याऊं करता हूँ, ठीक है। जहाँ जाऊँ लोगों को मक्खन लगाऊँ, जहाँ पर भी जाता हूँ मेरे अंदर चापलूसी करने की खूबी है, मक्खन लगाने की क्वालिटी है, तो जहाँ पर भी जाता हूँ शेर तो कहने आता नहीं, शेर पढ़ने नहीं आता है, लेकिन फिर भी जहाँ पर भी जाता हूँ लोगों को मक्खन लता लगाता हूँ, किसी को खिलाता हूँ, किसी को पिलाता हूँ, चापलूसी करता रहता हूँ। रवा, रवा चापलूसी का मुझसे है दरिया, यानी कि मेरे अंदर चापलूसी करने की जो खूबी है ना, ये सबसे ज़्यादा है, और इसी बल पर मैं धनबाद और झरिया जाता हूँ, और इसी बल, बल पर मैं धनबाद झरिया शहर दर शहर जाता हूँ और जाकर वहाँ पर चापलूसी करता हूँ, लोगों को मक्खन लगाता हूँ, क्योंकि मुझे तो शेर व शायरी करने आती नहीं है, पढ़ने आती नहीं है, इसी वजह से मैं लोगों को खिलाता हूँ, पिलाता हूँ, मक्खन लगाता हूँ, और इसी बल पर, चापलूसी के बल पर ही मैं धनबाद झरिया यानी कि शहर दर शहर जाता हूँ। असर असर कुछ निराला है मेरे बटर में, यही मुझको रखता है शायरी के सफ़र में, कभी इस नगर में कभी उस नगर में, कनाडा में पेरिस में, दो है कतर में, कभी जी हुजूरी से थकता नहीं, गर्ज़ की डगर से मैं बहकता नहीं। बोल रहा है कि असर निराला है मेरे बटर में, मेरे बटर में यानी कि मक्खन लगाने में निराला असर है, यही मुझको रखता है शायरी सफ़र में, यही मुझको शायरी सफ़र यानी कि शेर व शायरी के सफ़र में रखता है। मैं इतने अच्छे तरीके से बटर लगाता हूँ ना, लोगों को मक्खन लगाता हूँ कि लोग हमको बुलाते हैं, हर सजी हुई महफिल में मुझको बुलाया जाता है, कभी इस नगर में तो कभी उस नगर में, कभी कनाडा में, कभी पेरिस में, कभी कतर में, कभी जी हजूरी से मैं थकता नहीं हूँ, लोगों की जी हजूरी करते रहता हूँ, चापलूसी करते रहता हूँ, मक्खन लगाता रहता हूँ, इस चीज़ से मैं कभी नहीं क्या कभी नहीं थकता हूँ और गर्ज की डगर से नहीं बहकता हूँ। मतलब मेरा ये काम ही है चापलूसी करना, लोगों को मक्खन लगाना, और इससे मैं बहकता नहीं, इस काम से मैं थकता नहीं हूँ। किसी दर पे दिन रात धुनी रुमाई, किसी दर पे दी है शिकम की शिकम की दुहाई, कहीं दुम हिलाई कहीं दुम दबाई, किया ज़बा गैरत को बनकर कसाई, सुखनवर नहीं हूँ सुखनवर बना हूँ, जहाँ अदब का सिकंदर बना हूँ। बोल रहे हैं कि किसी दर पर दिन रात धुनी रुमाई, किसी दर पर चला जाता हूँ, कहीं दूसरी जगह जाता हूँ और किसी दर पर जाकर वहाँ पर बैठे रहता हूँ, शिकम की दुहाई देता हूँ, अपनी गिले शिकवे दिन रात बैठकर वहाँ पर लोगों को सुनाता हूँ, कहीं दुम हिलाता हूँ, कभी दुम दबाकर भाग जाता हूँ। क्या ज़बा गैरत को बनकर कसाई, मतलब गैरत को भी ज़बा कर दिया है बनकर कसाई। मेरे अंदर शर्म नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। सुखनवर नहीं हूँ मैं, बादशाह नहीं हूँ, लेकिन बादशाह बना हूँ, जहान अदब का सिकंदर बना हूँ, मैंने इस अदब के जहान का सिकंदर मैं बना हूँ। चापलूसी कर करके कर करके मैं बादशाह बन गया हूँ। लोग मतलब हर जगह मुझको बुलाते हैं, हर सजी हुई महफिल में मुझको बुलाया जाता है। जो तज़मीन लिख दे वह है यार मेरा, जो पैरोडिया दे वह गमख्वार मेरा, नवाजे जो नज़मों से मेमार मेरा, जो दीवान दे दे वह सरदार मेरा। चले बस तो वाही की पूंजी उड़ा लूँ, मैं मैं दीवान अकबर पे कब्ज़ा जमा लूँ। देखिए यहाँ पर जो है ना तज़मीन, पैरोडिया, दीवान का मतलब समझिए शेर व शायरी का किताब, जिसमें असली शायर जो है ना शेर व शायरी लिखते हैं, उसी का मजमू आप बोल सकते हैं, उसी को कहा जाता है दीवान। तो जो तज़मीन लिख दे वह है यार मेरा। mutashayer बोल रहा है कि जो तज़मीन लिख दे वह है यार मेरा, जो पैरोडिया दे दे वह गमख्वार मेरा। याद रखिएगा यहाँ से क्वेश्चन पूछ देता है कि जो तज़मीन लिख दे वह mutashayer का कौन है, तो वह है यार। जो पैरोडिया दे दे वह वह है गमख्वार। जो नवाजे नज़मों से वो हो जाता है मेमार, जो दीवान दे दे वह है सरदार मेरा। चले बस तो वाही की पूंजी उड़ा लूँ और दी, मैं दीवान अकबर पे कब्ज़ा जमा लूँ। mutashayer बोल रहा है कि अगर मेरा बस चले ना तो वाही की पूंजी ही उड़ा लूँ और दीवान अकबर पे कब्ज़ा जमा लूँ। यानी कि जितना भी शेर व शायरी का किताब है, जो असली शायर द्वारा शायरी लिखी गई है, उन सभी शायरी के दीवान को मैं यूँ उड़ा लेना चाहता हूँ और उन सभी दीवान पर अपना कब्ज़ा जमा लेना चाहता हूँ। अगर मेरा बस चले तो मैं ये सब कर लूँ, क्योंकि मुझे चाहिए ना शेर व शायरी पढ़ने के लिए जलसा जुलूस में, लेकिन मैं तो लिख नहीं पाता हूँ। इसीलिए मैं चाहता हूँ अगर मेरा बस चले तो सभी दीवान पर कब्ज़ा जमा लेना चाहता हूँ, वही की पूंजी उड़ा लेना चाहता हूँ। न था शायरी का कभी मुझको यारा, जहालत ने लेकिन बहुत ज़ोर मारा, ज़माने ने देखा है यह भी नज़ारा, फ़ज़ाओं में उड़ता है पिचका गुब्बारा, मिली है मुझे दौलत बेज़मीरी, फ़कीरी में भी करने लगा हूँ अमीरी। बोला जा रहा है कि न था शायरी का कभी मुझ मुझे शायरी की तो कभी शौक़ नहीं थी। मुझे शायर बोल रहा है कि मुझे मेरे अंदर शायरी की शौक़ नहीं थी, लेकिन जहालत ने बहुत ज़ोर मारा।
ज़माने ने देखा है यह भी नज़ारा, फ़िज़ाओं में उड़ता है पिचका गुब्बारा। बोल रहे हैं कि मेरे अंदर शायरी की शौक़ नहीं थी, लेकिन फिर भी गरीबी ने बहुत ज़ोर मारा। ज़माने ने देखा है ये भी नज़ारा, यानी कि ज़माने ने, दुनिया के लोगों ने ये भी नज़ारा देखा होगा कि जब फ़िज़ाओं में, आसमानों में गुब्बारा उड़ता है ना, तो उसमें अचका पचका ढचका भी उड़ेगा ना तो कोई दिक्कत नहीं है, उस पर नज़र नहीं जाता है। मिली है मुझे दौलत बेज़मीरी, फ़कीरी में भी करने लगा हूँ अमीरी। यानी कि मुझे ये जो दौलत है ये बेज़मीरी मिली है और फ़कीरी में भी मैं अमीरी करने लगा हूँ। लोगों को बेवकूफ़ बनाकर, चापलूसी कर करके मैं फ़कीरी में भी अमीरी करने लगा हूँ। गली दर गली खाक यूँ फाँकता हूँ कि हर रोज़ सत्तर कुएँ झाँकता हूँ। मैं क्या हूँ या अच्छी तरह आँकता हूँ, बड़ा तो नहीं हूँ मगर हाँकता हूँ। गलत फहमियों का अजब रंग घोला, ममूले ने बदला है शाही का चोला। देखिए यहाँ पर बोल रहा है बोल रहा है mutashayer कि गली दर गली दर गली खाक यूँ फाँकता हूँ। मैं गली दर गली, हर गली खाक यूँ फाँकता हूँ, हर रोज़ सत्तर कुएँ झाँकता हूँ। मतलब हर रोज़ मैं सत्तर लोगों से मिलता हूँ और मैं क्या हूँ अच्छी तरह आँकता हूँ। मैं क्या हूँ, मैं अच्छी तरह आँकता हूँ, अपने आप को आँक लेता हूँ। बड़ा तो नहीं हूँ लेकिन बहुत लंबी लंबी हाँकता हूँ। गलत फहमियों का अजब रंग घोला, ममूले ने बदला है शाही का चोला। इसका मतलब ये हुआ कि मैं गलत फहमियों का अजीब सा रंग घोल देता हूँ, ऐसा लगता है कि मैं ही असली शायर हूँ। जिस तरह एक ममूले ममूला जो है शाही नाम की एक पक्षी है जो कि बहुत ऊंचाई तक उड़ती है, तो ममूले ने बदला है शाही का चोला, यानी कि जिस तरह ममूला अपने आप को शाही बतलाता है, शाही का चोला पहन लेता है, अपने आप को शाही बतलाता है, जबकि वो है एक ममूला जो उतनी ऊंचाई तक नहीं उड़ सकता है, लेकिन फिर भी ममूले अपने आप को शाही बतलाता है। बिल्कुल उसी तरह मैं भी गलत फहमियों का अजीब सा रंग घोल देता हूँ कि लोगों को लगता है कि मैं ही असली शायर हूँ, लेकिन मैं तो हूँ एक mutashayer, लेकिन गलत फहमियों का रंग घोल देता हूँ। मैं असली शायर का चोला पहन लेता हूँ, मैं अपने आप को असली शायर जतलाता हूँ, लेकिन मैं हूँ नहीं असली शायर। हो पटना के दिल्ली दक्कन हो के पूना, न जाऊँ अगर मैं तो जलसा हो सुना। जो अफसर हैं उनसे कमाता हूँ दूना, हमेशा लगाता हूँ उर्दू को चूना। यहाँ पर बोल रहे हैं कि चाहे पटना हो, चाहे दिल्ली हो, चाहे दक्कन हो, चाहे पूना हो, अगर मैं न जाऊँ ना तो जलसा सूना सूना लगता है। जो अफसर हैं उनसे भी मैं दो गुना कमाता हूँ, हमेशा मैं उर्दू को चूना लगाता हूँ, उर्दू को लूटता हूँ, उर्दू के नाम पर मैं लूटता हूँ, आप समझिए कि ठीक है। जिस जहाँ जहाँ मैं जाता हूँ लोगों को चूना लगाता हूँ, लोगों को मतलब बेवकूफ़ बनाता हूँ, चापलूसी करता हूँ और उर्दू के नाम पर मैं कमाता हूँ, ठीक है। उर्दू के नाम पर मैं लोगों को चूना लगाता हूँ, चाहे पटना हो, दिल्ली हो, दक्कन हो, पूना हो, जहाँ भी जाता हूँ, अगर अगर मैं ना जाऊँ ना तो जलसा सूना सूना लगता है। उसे पीसता हूँ, उसे कूटता हूँ, लुटेरा हूँ मैं उर्दू को लूटता हूँ। बोल रहे हैं कि मैं उर्दू को पीसता हूँ, उर्दू को कूटता हूँ, मैं लुटेरा हूँ, उर्दू को क्या करता हूँ, लूटता हूँ। मतलब मुझे तो उर्दू में शेर व शायरी लिखनी आती नहीं है, तो इसीलिए जिस तरह से भी हो मैं शेर व शायरी पढ़ देता हूँ और लोगों की वाहवाही जीत लेता हूँ। जो शायर है असली वह घिसते हैं चंदन, मुकद्दर में उनके शिकागो न लंदन। अगरचे है नकली मेरे फ़न का जोबन, उसी से हुआ गल्फ़ में नाम रोशन। खुशामद की मैं दाल था गल गया हूँ, कि सिक्का खोटा हूँ मगर चल गया हूँ। बोल रहे हैं कि जो शायर है असली वो घिसते हैं चंदन, जो असली शायर है ना वो चंदन को घिसते हैं, यानी कि जी जान लगाकर दिमाग लगाकर मत्था पेची करके वो शेर व शायरी लिखते हैं, अपने जज्बातों को शेर व शायरी के अंदाज़ में ढालते हैं, इतनी मेहनत करते हैं। और इसीलिए उनके मुकद्दर में ना तो शिकागो है और ना ही लंदन है, इसी में वो वो शेर व शायरी लिखने में ही बिज़ी रहते हैं, जिसकी वजह से वो कहीं जा नहीं पाते हैं, किसी जलसा जुलूस में नहीं जा पाते हैं, शहर दर शहर नहीं जा पाते हैं। लेकिन मेरा देखो, भले ही मैं नकली हूँ, मेरे अंदर वो फ़न वो कला नहीं है, लेकिन फिर भी चारों तरफ मेरा नाम जो है ना वो रोशन है। खुशामद की दाल था जो गल गया हूँ, और किस के सिक्का हूँ खोटा मगर चल गया हूँ। भले ही मैं सिक्का खोटा हूँ लेकिन चल गया हूँ। जो गिरगिट का होता है वह रंग हूँ मैं, न हो लाज जिसमें वही अंग हूँ मैं। यह सच है कि हारी हुई जंग हूँ मैं, अदब के लिए बासे नंग हूँ मैं। लगा है ज़राफ़त का चेहरा पे गाज़ा, निकालूंगा उर्दू का मैं ही जनाजा। देखिए मतलब वाकई में क्या खूबसूरत अंदाज़ में Zafar kamali इस नज़्म को लिखे हैं। इसके ज़रिए mutashayer कह रहा है कि जो गिरगिट का रंग होता है ना वही रंग हूँ मैं, यानी कि मैं हमेशा रंग बदलते रहता हूँ। कभी इनसे बात की तो कुछ और बात की, कभी उनसे बात की तो कुछ और बात की, कभी उनसे बात कुछ और, मतलब हमेशा मैं रंग बदलते रहता हूँ गिरगिट की तरह। ना हो लाज जिसमें वही अंग हूँ मैं, जिस अंग में लाज ना हो वही अंग हूँ मैं। यह सच है कि हारी हुई जंग हूँ मैं। mutashayer बोल रहा है कि ये सच है कि मैं हारी हुई जंग हूँ, मैं मानता हूँ कि मैं जंग हार गया हूँ, लेकिन फिर भी मेरा शोहरत चारों तरफ है, मेरा नाम लिया जाता है, मेरी चर्चा होती है। लगा है ज़राफ ज़राफ़त का चेहरा पे गाज़ा, निकालूंगा उर्दू का मैं ही जनाजा। मैं लोगों के सामने शरीफ दिखता हूँ, शराफत का जो है ना मेरे चेहरे पर शराफत दिखाई देता है, लोगों को लगता है कि मैं ही असली शायर हूँ, लेकिन मैं ही उर्दू का जनाजा निकालूंगा, ठीक है ना। उर्दू के नाम लेकर मैं उर्दू को पीसता हूँ, उर्दू को कूटता हूँ, ठीक है। उर्दू मैं लुटेरा हूँ, उर्दू को लूटता हूँ, उर्दू के नाम पर मैं लूटता हूँ, कमाता हूँ, ठीक है। और मैं ही उर्दू को क्या करूँगा, जनाजा निकालूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाता है ये नज़म कंप्लीट। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा और mutashayer की किस तरह से Zafar kamali बेइज्जती किए हैं इस नज़म के ज़रिए, ये आप लोगों को दिख ही गया होगा। और इस तरह ये नज़म लिखे भी है ना कि लग रहा है कि mutashayer खुद अपने मुंह से बोल रहा हो, अपनी असलियत बता रहा हो, ठीक है ना, अपना राज खोल रहा है। जैसे सीरियल और फिल्म वगैरह में नहीं दिखा देखा जाता है कि राज खुल जाता है, इंसान खोलता है, बिल्कुल उसी तरह Zafar kamali इस तरह से इस नज़म को लिखे हैं जैसे कि mutashayer अपने आप से, अपने ज़ुबान से ही सच बोल रहा है, अपना राज खोल रहा हो, ठीक है ना। तो आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आए तो कमेंट में लिखकर बताइए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। देखिए जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ समझ में आता है तो लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें जितना ज़्यादा हो सके, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। तो यहाँ पर फाइनली आप लोगों का चैप्टर नंबर 16 तो कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो में 17 18 करके ऑल चैप्टर कंप्लीट करेंगे। बस आप लोग धैर्य रखिए, वीडियो अपलोड अगर एक दो दिन एब्सेंट हो जाता है तो आप लोग थोड़ा सा इंतज़ार कर ले, ठीक है। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।